Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा Knitting pattern. इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ कार्डिगन में, जेंट्स हाफ स्वेटर, फुल स्वेटर में, बच्चों के स्वेटर में, कैप में, मफलर में, बेबी ब्लैंकेट में डाल सकते हैं। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इसको बनाने के लिए आपने जो फंदे लेने हैं वो 10 के मल्टीपल से लेने हैं, यानी कि 10-10 फंदे लेते हुए जाएंगे और लास्ट में हम 4 फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे तो हमारा ये डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। और ये जो डिज़ाइन है ये 20 रॉ का डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड बनाते हैं।
ये देखिए मैंने यहाँ पर 24 फंदे लिए हैं, 20 फंदे 10 के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार 10-10 फंदे लिए हैं तो 20 फंदे और 4 फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, 24 फंदे। नीचे से बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ निकालने हैं। तो चलिए बनाते हैं। पहली रो सीधी साइड ऐसे स्लिप करेंगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा सीधा, 8 फंदे उल्टे, 1 2 3 4 5 6 7 8, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा सीधा, 8 फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा बुना। ये 10 फंदों का पैटर्न है। 2 4 6 8 10। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। एक फंदा सीधा, 8 फंदे उल्टे, 1 2 3 4 5 6 7 8, एक फंदा सीधा। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा, ऐसे सीधा बुनेंगे। तो पहली रो कंप्लीट हो गई है। दूसरी रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। तो हर बार इसकी रॉन्ग साइड हम उल्टे उल्टे फंदों के साथ ही बुनेंगे। अब देखिए तीसरी रो सीधी साइड ऐसे स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरह को ट्विस्ट करेंगे, पीछे का फंदा आगे लाएंगे और आगे वाला फंदा आगे की साइड से पीछे लेकर जाएंगे। दोनों फंदे सीधा बुनेंगे, 1 2। अब सेंटर में 6 फंदे उल्टे, 1 दो, तीन, चार, पाँच, छः। दो फंदे लेफ़्ट टू राइट इस तरफ़ को ट्विस्ट करेंगे। पीछे का फंदा आगे की साइड से आगे लाएँगे और आगे वाला पीछे लेकर जाएँगे। दोनों फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे राइट टू लेफ़्ट इसके सीधे बुने, छः फंदे उल्टे, दो फंदे लेफ़्ट टू राइट इसके सीधे बुने। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे तो फिर से देखिए दो फंदे राइट टू लेफ़्ट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू लेफ़्ट और पीछे का फंदा आगे लाएँगे, आगे वाला फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएँगे। दोनों फंदे सीधे, एक, दो, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। दो फंदे लेफ़्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू राइट और दोनों फंदे सीधे, एक, दो। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा ऐसे सीधा बुनेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है, चौथी रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बुने। पांचवी रो सीधी साइड ऐसे स्लिप करेंगे, पहला फंदा उल्टा ही बनाएँगे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे राइट टू लेफ़्ट इस तरफ़ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे का फंदा आगे लाएँगे और आगे वाला फंदा आगे की साइड से पीछे लेकर जाएँगे। दोनों फंदे सीधे, एक, दो। अब चार फंदे सेंटर के उल्टे, एक, दो, तीन, चार। दो फंदे लेफ़्ट टू राइट इस तरफ़ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा आगे लाएँगे आगे की साइड से और पहला फंदा पीछे लेकर जाएँगे, दोनों फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा सीधा बुना, दो फंदे राइट टू लेफ़्ट इसके और सीधे बुने, चार फंदे उल्टे, दो फंदे लेफ़्ट टू राइट इसके सीधे बुने, एक फंदा सीधा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए दो फंदे राइट टू लेफ़्ट, एक फंदा सीधा बुनेंगे, दो फंदे राइट टू लेफ़्ट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू लेफ़्ट और दोनों फंदे सीधा बुनेंगे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे लेफ़्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे और दोनों फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा सीधा, लास्ट में एक फंदा उल्टा ऐसे सीधा बना लेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है, छठी रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। सातवीं रो सीधी साइड ऐसे स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे राइट टू लेफ़्ट इस तरफ़ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा पीछे की साइड से आगे लाएँगे और पहला फंदा आगे की साइड से पीछे लेकर जाएँगे, दोनों फंदे सीधे, एक, दो, सेंटर में दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे लेफ़्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा आगे की साइड से आगे लेकर जाएंगे और पहला फंदा पीछे लेकर जाएंगे। दोनों फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे सीधे, एक दो। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बुने, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके और सीधे बुने, दो फंदे उल्टे, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इसके सीधे बुने, दो फंदे सीधे। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे और सीधा बना लेंगे, एक दो, दो फंदे उल्टे, एक दो, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे और सीधा बुनेंगे, एक दो, दो फंदे सीधे, एक दो, लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा, ऐसे सीधा बुनेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। नौवीं रो सीधी साइड ऐसे स्लिप करेंगे, एक फंदा तो उल्टा ही बुनेंगे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा पीछे की साइड से आगे लाएंगे और पहला फंदा आगे की साइड से पीछे लेकर जाएंगे, दोनों फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा आगे की साइड से आगे लेकर जाएंगे और पहला फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों फंदे सीधे, एक दो, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदे सीधे बुने, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके सीधे बुने, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इसके सीधे बुने, तीन फंदे सीधे बुने। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो फिर से देखिए तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे और सीधा बुन लेंगे, एक दो, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, सीधा बुनेंगे, एक दो, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, लास्ट में एक फंदा उल्टा, ऐसे सीधा बुनेंगे। नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। दसवीं रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। दसवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा हाफ पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से यही दस रो ऊपर रिपीट करेंगे, लेकिन इस पैटर्न को शफल करेंगे। अब ये वाला पैटर्न यहाँ पर, ये वाला यहाँ पर आएगा। तो देखिए ग्यारहवीं रो सीधी साइड ऐसे स्लिप करेंगे, एक फंदा तो उल्टा ही बुनेंगे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, दो फंदे सीधे, एक दो, फिर से चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने चार फंदे उल्टे बुने, दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए चार फंदे उल्टे, एक दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, लास्ट में एक फंदा उल्टा, ऐसे सीधा बुनेंगे। ग्यारहवीं रो कंप्लीट हो गई है। बारहवीं रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। तेरह रो सीधी साइड ऐसे स्लिप करेंगे, पहला फंदा उल्टा ही बुनेंगे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा आगे की साइड से आगे लेकर जाएंगे और पहला फंदा पीछे की साइड से पीछे लेकर जाएंगे। दोनों फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा पीछे की साइड से आगे लेकर आएंगे और पहला फंदा आगे की साइड से पीछे लेकर जाएंगे। दोनों फंदे सीधे, एक, दो, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदे उल्टे बुने, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इसके सीधे बुने, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके सीधे बुने, तीन फंदे उल्टे। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे और सीधा बुनेंगे, एक, दो, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे और सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा, ऐसे सीधा बुनेंगे। तेरह रो कंप्लीट हो गई है। चौदह रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बुने। पंद्रह रो सीधी साइड ऐसे स्लिप करेंगे, पहला फंदा उल्टा बुनेंगे। रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा आगे की साइड से आगे लेकर जाएंगे और पहला फंदा पीछे लेकर जाएंगे। दोनों फंदे सीधे, एक, दो, सेंटर के दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा पीछे की साइड से आगे लाएंगे और पहला फंदा पीछे लेकर जाएंगे। दोनों फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे उल्टे बुने, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इसके सीधे बुने, सेंटर के दो फंदे सीधे, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके सीधे बुने, दो फंदे उल्टे बुने। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे और सीधा बुनेंगे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे और सीधा बुन लेंगे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, लास्ट में एक फंदा उल्टा, ऐसे सीधा बुन लेंगे। पंद्रह रो कंप्लीट हो गई है। सोलह रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। सत्रह रो सीधी साइड ऐसे स्लिप करेंगे, स्टार्टिंग में एक फंदा उल्टा ही बुनेंगे।
यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा, दो फंदे लेफ़्ट टू राइट इस तरफ़ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा आगे की साइड से आगे लेकर जाएँगे और पहला फंदा पीछे लेकर जाएँगे। दोनों फंदे सीधे, एक, दो, सेंटर के चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे इस तरफ़ को राइट टू लेफ़्ट ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा पीछे की साइड से आगे और पहला फंदा पीछे, दोनों फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदे लेफ़्ट टू राइट इसके सीधे बुने, चार फंदे सीधे, दो फंदे राइट टू लेफ़्ट इसके सीधे बुने, एक फंदा उल्टा बनाया। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे लेफ़्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे और सीधा बुनेंगे, एक, दो, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे राइट टू लेफ़्ट ट्विस्ट करेंगे और सीधा बुन लेंगे, एक, दो, एक फंदा उल्टा, लास्ट में एक फंदा उल्टा एज सीधा बुन लेंगे। तो देखिए सत्रह रो कंप्लीट हो गई है, अठारह रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बुने, उन्नीस रो सीधी साइड एज स्लिप करेंगे, पहला फंदा उल्टा ही बुनेंगे। रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा आगे लाएंगे फ्रंट लूप से और पहला फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों फंदे सीधे, एक, दो, सेंटर में छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा पीछे की साइड से आगे लेकर जाएंगे और पहला फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे लेफ्ट टू राइट इसके सीधे बुने, छः फंदे सीधे, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके सीधे बुने। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू राइट और दोनों फंदे सीधा बना लेंगे, एक, दो, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे और सीधा बुनेंगे, एक, दो, लास्ट में एक फंदा उल्टा एज सीधा बुन लेंगे। उन्नीस रॉ कंप्लीट हो गई है, बीस रॉ सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। तो देखिए बीस रॉ कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी वन टू ट्वेंटी रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर
इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए कि आपको हमारे पैटर्न्स कैसे लगते हैं। अगर आपको हमारे पैटर्न्स अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से हाजिर होते हैं ऐसे ही और नए नए पैटर्न लेकर। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।